Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आप सभी का स्वागत है इस क्लास में। और आज हम क्लास इलेवेंथ का न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, दोलन। जैसा कि आपको पता है कि हम इलेवेंथ क्लास के पूरे सिलेबस कंटिन्यूअस आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन है दोलन, इसके बाद तरंग, फिर आपका इलेवेंथ क्लास का सिलेबस कंप्लीट हो जाता है। दोलन एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। साथ ही साथ यह ट्वेल्थ क्लास के भी कई चैप्टर का बेस है। आपको क्लास लेने से पहले मैं कुछ इसके इंपॉर्टेंस पर डिस्कस कर दूं कि दोलन का जो क्लास है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस क्लास में कॉम्पिटिटिव पर बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोलन से, खासकर सिंपल पेंडुलम एक ऐसा टॉपिक है जिसे नीट में, आईआईटी, जेईई में, एनडीए में, सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि दोलन का जो कॉन्सेप्ट है और तरंग दोनों का, ये आपको ट्वेल्थ क्लास में पूरा यूज होगा। जैसे वहां आपको प्रत्यावर्ती धारा में इसका यूज होगा, अल्टरनेटिंग करंट में, वहां पर तरंग प्रकाशिकी में इसका यूज होगा, वेव ऑप्टिक्स में, वहां पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में इसका यूज होगा, विद्युत चुंबकीय तरंगों में। कुल मिला के तरंग और दोलन का जो कॉन्सेप्ट है वो इलेवेंथ के साथ साथ ट्वेल्थ क्लास को भी आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है। तो आप सभी को मेरा सजेशन है कि आप इस चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ो, बहुत अच्छा स्ट्रांग करो इसको, पूरा बेसिक आपका क्लियर होना चाहिए, तो इन फ्यूचर आपको बहुत काम आने वाला है। चलिए तो हम क्लास स्टार्ट करें। क्लास स्टार्ट करने से पहले हम आपको अपने अनअकैडमी के क्लास के शेड्यूल के बारे में बता दें। मेरा अनअकैडमी में जो स्पेशल क्लास होता है, जो कि कम्प्लीटली फ्री क्लास है, आपको मालूम है, इस क्लास के लिए आपको कोई फी, कोई सब्सक्रिप्शन की आवश्यकता नहीं होती। इस क्लास में मैं आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन करा रहा हूँ। जिस तरह से मैं इस क्लास में आपको बेसिक फाउंडेशन पढ़ा रहा हूँ, वैसे ही यहाँ पर मैं आपको competitive NEET, IIT, JEE, NDA के लेवल पर आपको क्वेश्चन करा रहा हूँ। ये जो हमारा क्लास है वह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के साथ साथ कॉन्सेप्ट पर भी बेस्ड है। हम वहाँ पर आपको previous year questions, different different exam में जो क्वेश्चन आए हैं वो क्वेश्चन आपको सॉल्व करा रहे हैं, NCERT के प्रॉब्लम्स करा रहे हैं, न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करा रहे हैं। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, इस क्लास को आप जरूर ज्वाइन करो। इस क्लास को ज्वाइन करने के लिए आप सबसे पहले हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन करो, टेलीग्राम ग्रुप से आप जुड़ो। हमारे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, वहां आप ज्वाइन करो, क्योंकि मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पर ही इस क्लास के पूरा डिटेल दूंगा, उसका लिंक दूंगा, उसका पूरा टाइम दूंगा, उस लिंक के थ्रू आप इसमें जुड़ोगे। वहां पर आप जब ज्वाइन करोगे तो आपको रेफरल कोड यूज करना है, तो जेपी सर लाइव ये रेफरल कोड आपको यूज करना है। और साथ ही यदि आपको अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना है तो वहां पर भी आप इस कोड को यूज करोगे तो आपको टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट वहां पर मिलता है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इस क्लास को ज्वाइन करो और थ्योरी के साथ साथ आप कॉम्पिटिटिव के भी प्रिपरेशन करो। ओके, नाउ स्टार्ट ऑसिलेशन, दोलन। चलिए तो आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर पर एंटर कर रहे हैं। चैप्टर का नाम है हमारा दोलन और इंग्लिश में बोलते हैं ऑसिलेशन।
दोलन कहने से ही आपके दिमाग में एक बात तो निश्चित रूप से आता होगा कि कोई पिंड क्या है, बार-बार अपने पथ को रिपीट कर रहा होगा। जैसे हम सीधे रोड में चले जाएं तो हम दोलन नहीं करते, लेकिन मान लो हम एक झूले में झूल रहे हैं, मेरी गो राउंड में झूल रहे हैं, तो आपको मालूम है कि हम या किसी गार्डन में चक्कर लगा रहे हैं तो बार-बार अपने पाथ को रिपीट कर रहे हैं। दैट मीन्स बहुत सामान्य सा कॉन्सेप्ट है कि ऑक्सीलेशन का मतलब होता है अपने पथ को, अपने गति के पथ को बार-बार रिपीट करना, अगेन एंड अगेन उस पाथ को रिपीट करना सामान्य रूप से दोलन है। लेकिन साइंटिफिकली इसको अपन बहुत डेप्थ में जाके पढ़ें, यदि हम उसको वैज्ञानिक रूप से पढ़ें तो दोलन को हम दो तरह से समझ सकते हैं। दोलन का कंडीशन दो तरह से होता है। पहला कहलाता है उसका आवर्ती गति। तो सबसे पहले हमको समझना है आवर्ती गति को। आवर्ती गति, इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे पीरियोडिक मोशन। पीरियोडिक मोशन, आवर्ती गति। पीरियोडिक मोशन क्या होता है, हम दोनों को कंपेरेटिव पढ़ें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। और दूसरा दोलनी गति। सामान्य रूप से दोनों शब्दों को सुनो तो एक जैसा लगता है, ऑक्सीलेटरी मोशन। सामान्य रूप से इनको हम सुने अपने डेली लाइफ में तो लगता है दोनों तो एक ही चीज है, लेकिन दोनों में बहुत शार्प डिफरेंस है, बहुत छोटा डिफरेंस है दोनों में कि ऑक्सीलेशन अलग चीज है और पीरियोडिक मोशन अलग चीज है। तो हम आवर्ती गति किसे कहते हैं, किस प्रकार के कंडीशन को हम आवर्ती गति कह सकते हैं और किस प्रकार की गति को दोलनी गति कह सकते हैं, ये हम एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। जैसे हमारी पृथ्वी की गति, the motion of the earth, हमारी पृथ्वी की गति, हमको मालूम है कि हम सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। सपोज ये सन का पोजीशन है और सन के चारों ओर हम क्या करते हैं, हमारी पृथ्वी इस पथ पर गति करती है। ये आपको मालूम है कि सपोज ये हमारी पृथ्वी है और हम सूर्य के चारों ओर वृत्ति पथ पर घूम रहे हैं और हम एक निश्चित टाइम इंटरवल के बाद 365 डेज के बाद हम अपने पथ को दोबारा रिपीट करके वहां पहुंच जाते हैं। तो इस तरह का जो गति है ये कहलाता है क्या, पीरियोडिक मोशन कहलाता है, आवर्ती गति कहलाता है। मतलब अपने पथ को बार-बार एक निश्चित समय अंतराल के बाद रिपीट करना, ये कहलाता है आवर्ती गति। लेकिन आपको पता है कि सपोज अपने पास कोई इस तरह से एक पेंडुलम है, सपोज हमारे पास कोई सिंपल पेंडुलम है, अभी इसको आगे डिटेल पढ़ना है, अभी तो मैं आपको केवल इंट्रोडक्शन दे रहा हूं इसका। और यहाँ पर हमने क्या किया है, एक लोलक को इस प्रकार से लटकाया हुआ है, या घड़ी का लोलक आपने देखा होगा।
पेंडुलम वॉच आपने देखा होगा। अब इसको हमने क्या किया, इतना विस्थापित कर दिया। इतना विस्थापित करने के बाद जब हम इसको छोड़ें, इतना विस्थापित करने के बाद जब हम उसको वहां से छोड़ देते हैं तो ये फिर अपनी प्रारंभिक स्थिति में आता है और इस साइड इधर चले जाता है। इस प्रकार से इस पथ पर ये बार बार गति करता है। तो यह भी अपने पथ को बार बार रिपीट कर रहा है, लेकिन एक माध्य स्थिति के लेफ्ट जाता है, फिर उसके राइट एंड जाता है। इसको हम कहते हैं इधर उधर गति या टू एंड फ्रो मोशन कहते हैं। ठीक है, यहां पर ये टू एंड फ्रो मोशन कर रहा है, टू एंड फ्रो, इधर उधर, हिंदी में कहेंगे इधर उधर। तो जब कोई पार्टिकल, कोई body to and fro motion करे, माने अपने निश्चित पथ के दोनों ओर इधर उधर गति करे, तो वो क्या कहलाता है, दोलनी गति कहलाता है, ऑक्सीलेटरी मोशन कहलाता है। मेरे ख्याल से यहां पर आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा कि पीरियोडिक मोशन और ऑक्सीलेटरी मोशन क्या, मोशन में क्या डिफरेंस। ये पूरे अपने कंप्लीट पथ को रिपीट करता है, ये पूरे पथ को रिपीट नहीं करता, एक पर्टिकुलर पॉइंट के पोजीशन, ये इसका मिड पॉइंट है, ये इसका मध्य बिंदु है, तो मध्य बिंदु के लेफ्ट साइड और राइट साइड जब ये दोलन करने लगता है तो ये क्या कहलाता है, दोलनी गति। मैं बहुत डेप्थ में इसको इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूं कि बहुत से स्टूडेंट्स के दिमाग में बात क्लियर नहीं होती, उनको लगता है कि पीरियोडिक और ऑक्सीलेटरी मोशन दोनों एक जैसा चीज है, लेकिन दोनों एक जैसा चीज नहीं है, दोनों अलग अलग है। और इन दोनों में हम यदि रिलेशन देखना चाहें तो क्या कह सकते हैं कि प्रत्येक दोलनी गति जो होती है वह आवर्ती गति होती है। यहाँ पर मैं नोट आपको लिख देता हूँ, यहाँ पर भी स्टूडेंट्स को बड़ा कंफ्यूजन रहता है, मैं नोट करके इस बात को स्पेशली लिख दूं आपके लिए कि प्रत्येक दोलनी गति, प्रत्येक दोलनी गति आवर्ती होती है, प्रत्येक दोलनी गति आवर्ती, प्रत्येक दोलनी गति आवर्ती गति होती है, परंतु आवर्ती गति दोलनी गति नहीं होती। इस बात को भी आप ध्यान में रखना, या लिख ही देता हूं मैं, किंतु आवर्ती गति दोलनी नहीं होती। ये बात ध्यान में रखना, कभी भी आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम वगैरह में ये कॉन्सेप्ट काम में आ सकता है। ठीक है, इस प्रकार से प्रत्येक दोलनी गति आवर्ती होती है, परंतु प्रत्येक आवर्ती गति दोलनी नहीं होती। ये कैसे, इस बात को थोड़ा मैं एक्सप्लेन कर देता हूं, ध्यान से सुनना।
दोलनी गति आवर्ती होती है। देखो ये दोलनी गति है और दोलनी गति में क्या होता है, अपने पथ को बार बार रिपीट करना दोलनी गति कहलाता है। तो यहाँ पर भी अपने पथ को बार बार रिपीट कर रहा है, यहाँ पर भी अपने पथ को बार बार रिपीट कर रहा है। तो इस दोलनी गति को हम आवर्ती गति कह सकते हैं। लेकिन आवर्ती गति को हम दोलनी गति नहीं कह सकते, क्योंकि आवर्ती गति में टू एंड फ्रो मोशन नहीं होता, इधर उधर गति नहीं होता, उसमें एक पथ पर बार बार गति होता है, ऐसा टू एंड फ्रो मोशन नहीं होता। तो हम इस गति को ये गति नहीं कह सकते। इसमें बहुत बार स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं, मुझे मालूम है, तो ये ध्यान में रखना और बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि दोनों में किस तरह का रिलेशन होता है। तो ये हमारा बेस है जहां पर हम क्या करते हैं, आवर्ती दोलनी गति पढ़ते हैं। अब हमको पूरे चैप्टर में दोलन पढ़ना है, ऑसिलेशन पढ़ना है। तो सबसे पहले हम थोड़ा इसके टर्मिनोलॉजी पर बात करें। टर्मिनोलॉजी मतलब इसमें किस किस तरह के शब्द यूज होते हैं। तो आपने सर्कुलर मोशन में जो पढ़ाई किया है, वृत्तीय गति में जो पढ़ाई किया है, उसी के टर्म्स कंप्लीट इसमें यूज होते हैं। तो चलिए हम एक बार उसको आपको समझा दें कि किस प्रकार का कंडीशन इसमें होता है, ठीक है। पहले मैं इसको टर्मिनोलॉजी ही आपको समझा दूं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अदरवाइज कई बार होता क्या है कि हम सारा चीज़ समझ लेते हैं और हमको टर्म्स क्लियर, क्लियर नहीं रहते हैं। इस तरह से देखो कि यहां पर मैं एक फिगर बना दूं आपको, उसके बाद फिर हम यहां पर इस पर डिस्कस करेंगे। चलिए सबसे पहले अपने को समझना है दोलन काल। दोलन काल periodic time T equal to होता है वन अपान न्यू। ये आप पहले से जानते हो। वन अपान न्यू, न्यू क्या है यहाँ पर, आवृत्ति है। तो जब कोई पिंड अपने पथ को बार बार गति करता है तो एक चक्र पूरा करने में, जब वह अपना एक कंप्लीट साइकिल पूरा करता है, अपना एक चक्र पूरा करता है, तो एक पूरा चक्र कंप्लीट करने में वो जितना समय लेता है वो क्या कहलाता है, उसका दोलन काल कहलाता है। मतलब किसी भी पिंड के एक चक्र पूर्ण करने पर या किसी भी दोलनी गति करने वाले पिंड के एक चक्र पूर्ण करने पर जो टाइम टेकन है, जो समय लिया जाता है, उसको दोलन काल कहते हैं। यह न्यू आवृत्ति है। और दूसरा हम समझ लें आवृत्ति, आवृत्ति जो कि न्यू है तो वन अपॉइंट टी होगा, इसका उल्टा। तो क्या हो जाएगा वो? क्या हो जाएगा इसका? एक सेकंड में दोलनों की संख्या, the number of oscillation in unit time or one second is called frequency. एक सेकंड में, मान लो एक सेकंड में पचास बार वो दोलन कर दिया तो पचास उसकी आवृत्ति हो जाएगी। क्लियर? ये बात ध्यान में रखना है। और तीसरा महत्वपूर्ण रिलेशन आपको याद रखना है कि इसका जो कोणीय वेग होता है ओमेगा, वह टू पाई न्यू या टू पाई बाई टी के बराबर होता है। इतने आपको फार्मूले को इस चैप्टर में ध्यान रखना है और ये आप पहले से पढ़े हुए हो, ये आप आपसे पहले से पढ़े हुए हो। और एक चौथा चीज ये भी ध्यान रख लेना, यहीं पर लिख देता हूं मैं कि कोणीय वेग बराबर होता है कोणीय विस्थापन मतलब थीटा बटे टाइम। ये मैं एक तरह से आपको रिपीट कराया, इसको आपने वृत्तीय गति में पढ़ा है ये चारों पॉइंट को, तो मैं सिर्फ याद दिलाया आपको। अब यहाँ पर ध्यान रखना, दोलन काल टी एक बटे न्यू होता है, आवृत्ति न्यू एक बटे टी होता है, न्यू बराबर टू पाई न्यू या टू पाई बाई टी होता है, omega equal to theta point T होता है, क्योंकि ये मैं पूरे फार्मूले अभी यूज करने वाला हूं। अब यहाँ पर जो आप फिगर देख रहे हो, इस फिगर के हेल्प से हम यहाँ पर तीन फार्मूला स्थापित करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले हमको निकालना है कि विस्थापन का समीकरण, विस्थापन का समीकरण कि जब कोई भी पिंड दोलनी गति करता है तो उसके विस्थापन का क्या समीकरण होता है, इस इक्वेशन को हमको यहाँ पर डिराइव करना है। पहला विस्थापन का समीकरण बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है। आज के क्लास में मैं तीन फार्मूला डिराइव करूंगा, विस्थापन का, फिर वेग का, फिर त्वरण का। कंटिन्यूअस वो होगा और यह इस चैप्टर का पहला सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो बहुत ध्यान से आपको इसको समझना है। देखो यहाँ पर जो मैंने फिगर बनाया हुआ है, इस फिगर को गौर करना आप कि ये मान लो इस वृत्ताकार पथ पर गति करते हुए पिंड का केंद्र है। एक पिंड यहाँ पर था ए पोजीशन पर, अब वो यहाँ से चला आया यहाँ बी पर चला आया। तो सपोज इसका, इसका हमने इसका रेडियस है वो ए, इसको ए लिया हुआ है, ए इसकी त्रिज्या है। अब ये बी पिंड जब यहाँ पर पहुंचता है तो मान लो अपने केंद्र पर, यहाँ पर ये उसका केंद्र है, तो केंद्र पर सपोज वो थीटा कोण बनाता है, ये इसका थीटा कोण है। अब हमने बी से यहाँ पर लंब डाला हुआ है बी सी, ये बी सी लंब डाला है, तो नेचुरली जब ये थीटा कोण है तब ये एकांतर कोण है, ये भी थीटा होगा क्योंकि ये दोनों समांतर रेखा है, तिर्यक रेखा काट रही है। हम मान रहे हैं कि माना कि इस पिंड का कोणीय वेग ओमेगा है और वह टी समय पर, टी समय पर यहां से यहां पहुंच गया, ए से बी पहुंच गया। ये इसका हाईएस्ट पॉइंट है, ये, ये ऊपर हाईएस्ट पॉइंट है, इस पॉइंट को मैंने क्या कह दिया, डी कह दिया।
तो O से C तक, O से C तक पिंड का विस्थापन होगा। ए भी विस्थापन नहीं है, चाप का भी विस्थापन नहीं होता, चाप तो दूरी है। विस्थापन क्या होगा पिंड का, O से लेके C तक, और इस विस्थापन को हमने सपोज कर लिया है क्या, Y। देखो पूरा फिगर पर बेस्ड है। एक चीज physics में हमेशा ध्यान रखना, यदि हम कोई भी फार्मूला डिराइव कर रहे हैं तो आपको मालूम है कि उस उसका पूरा डेरिवेशन जो होता है वह कंप्लीटली फिगर पर बेस्ड होता है, चित्र पर आधारित होता है। यदि आपको फिगर क्लियर नहीं है, यदि आपको चित्र समझ में नहीं आया है, तब आपको आगे का टॉपिक भी समझ में नहीं आएगा। तो ध्यान में रखना यहाँ पर कि कौन क्या है, ठीक है। तो ये हो गया यहाँ पर लंब और इसका वाई। अब देखो यहाँ पर हमारे पास एक समकोण त्रिभुज है और उस समकोण त्रिभुज का नाम है क्या, समकोण त्रिभुज O B C. O B C में समकोण त्रिभुज ओ बी सी में यदि हम साइन थीटा निकालना चाहें, समकोण त्रिभुज ओ बी सी में यदि हम साइन थीटा निकालें तो साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण। तो थीटा का सामने वाला लंब है ये, जो कि क्या है, ओ सी है, ये हो गया लंब, और ओ ओ बी क्या है, उसका कर्ण है, जो सबसे बड़ी भुजा है इसका ओ बी। दैट इंप्लाइज, अब इसको हम लिख सकते हैं sine theta equal to O D का मान देखो क्या है, ओ से लेके, सॉरी लंब तो ओ, ओ सी होगा, सॉरी ओ सी बोला, लिख दिया ओ डी, ओ सी ये लंब है ना, ओ सी यहां तक लंब है इसका, क्योंकि हम इस त्रिभुज की बात कर रहे हैं, ये जो आपको छोटा येलो कलर में दिख रहा है, तो ये हो गया। तो sine theta equal to O C का मान यदि हम रखें तो ओ सी क्या है, वाई है, ओ सी वाई है, और ओ बी क्या है, ये वृत्त की त्रिज्या है, तो ये भी वृत्त का त्रिज्या होगा, ये भी त्रिज्या है, ओ ए भी त्रिज्या है, ओ बी भी त्रिज्या है, तो वाई अपन क्या हो जाएगा, ए। दैट इंप्लाइज, इसको हम इधर ट्रांसफर कर दें तो वाई इक्वल टू हो जाएगा A sine theta. That implies, इसको हम लिख सकते हैं y equal to A sine, अब यहां से आपको पता है ये मैंने फार्मूला लिखा है omega equal to theta upon T, तो चूंकि हमको पता है omega equal to theta upon T होता है, तो देयरफॉर थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा भाई, ओमेगा टी हो जाएगा, theta equal to omega T हो जाएगा। तो ये थीटा का वैल्यू हम यहाँ पर पुट अप कर दें तो ये क्या हो जाएगा, ओमेगा टी। इस प्रकार से y equal to A sine omega T, ये जो फार्मूला आप देख रहे हो y equal to A sine omega T, ये क्या कहलाता है, विस्थापन का समीकरण कहलाता है। ये पहला समीकरण है और इसका इतना यूज है, इतना यूज है कि मैं आपको क्या बताऊं, ट्वेल्थ क्लास में तो कई चैप्टर में दिन भर इसी फार्मूले से काम चलेगा। तो ये आप कभी नहीं भूलना कि दोलनी गति या आवर्ती गति करने वाले किसी पिंड के विस्थापन का जो समीकरण होता है, क्योंकि y यहाँ पर विस्थापन है, तो वो होता है a साइन ओमेगा टी। अब यहाँ पर हम देखें कि किसको हम क्या कहते हैं, सबका अलग अलग नाम है, ध्यान रखना। तो ये जो y है, इस y को कहा जाता है क्या, विस्थापन। अभी मैं बार बार आपको बता रहा हूं कि यह विस्थापन है, क्लियर। ये जो a आप देख रहे हो, इस a को कहा जाता है आयाम।
आयाम ए फॉर एम्पलीट्यूड कह सकते हो, आयाम है ये, अभी समझाऊँगा ये कौन क्या है कैसा है। और ओमेगा टी को कहा जाता है कला, ओमेगा टी को कला कहा जाता है। फेस, फेस इसको एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड कहते हैं, और ये डिस्प्लेसमेंट, ये तो मालूम है आपको। तो ये तीनों चीजों का तीन नाम है। वाई यहां पर विस्थापन है, ए यहां पर आयाम या एम्पलीट्यूड है, और ओमेगा टी क्या है, कला है, फेस है। अब हम देखें कि आयाम और विस्थापन किसको कहते हैं। तो यहां पर मैं एक्सप्लेन करता हूं और इसको अलग से आप नोट करके ध्यान में रखना। सबसे पहले मैं आपको बता दूं आयाम, आयाम क्या चीज है। तो आप चित्र में देखो, ये इसकी त्रिज्या है, ओ ए इसकी त्रिज्या, ओ भी त्रिज्या है। अभी पिंड कहां पर है, बी पर है। यदि मैं पिंड बी को डी पर ले जाऊं तो विस्थापन इसका ओ सी के बजाय क्या हो जाएगा, ओ डी हो जाएगा। ध्यान से समझना यहाँ पर, क्योंकि टर्मिनोलॉजी physics के कठिन लगने का सबसे बड़ा कारण है कि हमको टर्मिनोलॉजी पर ही कमांड नहीं है। भाई आयाम आयाम अपन बार बार बोल रहे हैं, आपको पता नहीं आयाम किसको बोलते हैं, सब्जेक्ट कहाँ से समझ में आएगा। तो ध्यान देना, ये पिंड यदि बी से डी में पहुंच जाए तो जब यह डी में पहुंचेगा तो यहां पहुंचने पर अब इसका विस्थापन ओ सी नहीं बल्कि ओ डी होगा, और ओ डी इसका विस्थापन हो जाएगा जो कि इसकी त्रिज्या के बराबर है। और आप समझो इसका विस्थापन इससे ऊपर तो पिंड जा नहीं सकेगा क्योंकि यह वृत्त के परिधि पर फिक्स है, तो परिधि से ऊपर थोड़ी चला जाएगा वो। तो ये क्या कहलाएगा, इसका अधिकतम विस्थापन। तो आयाम का मतलब होता है अधिकतम विस्थापन, माने एक्चुअल में आयाम क्या है, विस्थापन ही है, लेकिन कैसा विस्थापन है भाई, ये अधिकतम विस्थापन है। आयाम क्या है, अधिकतम विस्थापन। अधिकतम विस्थापन को हम आयाम कहते हैं, ये कभी नहीं भूलना। The maximum displacement of the body in periodic motion is called amplitude. किसी भी वृत्ति गति, आवर्ती गति करने वाले पिंड का जो अधिकतम विस्थापन होता है वो क्या कहलाता है, आयाम कहलाता है। और दूसरा मैंने आपको बताया यहाँ पर फेस, कला। कला बहुत महत्वपूर्ण चीज है कि कला क्या चीज होता है, फेस क्या होता है, इसको भी नाम हम जानते रहते हैं, मतलब नहीं समझते। हमारा सबसे बड़ा समस्या क्या है मालूम आपको, नाम बहुत सारा जानते हैं, उसका मतलब नहीं जानते, और दिमाग में ठूस लिया बहुत सारे शब्द, सेंस गायब, कहाँ समझ में नहीं आएगा इसका। तो सबसे पहले आप चीजों को समझो कि भाई इसको कहते क्या है। कला बोल रहे हैं, कला पता ही नहीं है। तो यहाँ चित्र में देखो कला क्या हो सकता है, ओमेगा टी किसका मान है, थीटा का मान है, थीटा का मान ओमेगा टी है। और थीटा हमेशा क्या बताता है, दिशा बताता है, कोण का काम ही है दिशा बताना। तो ओमेगा टी क्या हो गया, दिशा बताने वाले कारक है, जो कि किसी पर्टिकुलर टाइम पर कण का दिशा बता रहा है और साथ साथ उसकी स्थिति भी बता रहा है कि भाई वो कहां पर है। नेक्स्ट क्लास में जब मैं आपको ग्राफ एक्सप्लेन करूंगा तो सब आपको बताऊंगा। तो ये हो जाएगा कला। तो कला को हम क्या कहेंगे, स्थिति तथा स्थिति तथा दिशा बताने वाला कारक, स्थिति तथा दिशा बताने वाला जो कारक होता है, which determine the position and direction of the particle is called phase। जो उसकी स्थिति तथा दिशा बताता है उसे हम क्या कहते हैं, कला कहते हैं, फेस कहते हैं। दो बात कभी नहीं भूलना, अधिकतम विस्थापन को आयाम कहते हैं और जो उसकी स्थिति और दिशा बताता है उसको हम कला कहते हैं। अब यहां ध्यान देना, इसको मैंने दे दिया relation number first, y equal to A sine omega t. हमने विस्थापन का समीकरण स्थापित कर लिया। यदि आपको एग्जाम में आपके टीचर पूछते हैं कि वृत्तीय गति सॉरी दोलनी गति करने वाले पिंड के विस्थापन का सूत्र स्थापित कीजिए, तो यहां तक आपको करना है। चलिए अब हम देखें इसका नेक्स्ट कैलकुलेशन, और नेक्स्ट कैलकुलेशन है जो आगे कंटिन्यूअस होगा वो है इसका वेग। वेग निकालना मतलब इसका वेलोसिटी निकालना, वेलोसिटी फाइंड करना, वेग फाइंड करना। तो वेग निकलेगा विस्थापन से। भाई हमने अभी देखा है कि y इक्वल टू होता है a sine omega t, और आप इलेवन क्लास के पहले चैप्टर से पढ़ते आ रहे हैं कि जब हम विस्थापन का t के सापेक्ष अवकलन माने समय के सापेक्ष अवकलन करते हैं तो हमको वेग मिलता है। विस्थापन का समय के सापेक्ष अवकलन ही क्या कहलाता है, वेग कहलाता है। तो इसका हम क्या कर देते हैं, डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। तो हम लिख लेते हैं now differentiate with respect to t, इतना इंग्लिश तो चलेगा ना। T के सापेक्ष अवकलन करने पर, t के सापेक्ष अवकलन करने पर क्या हो जाएगा, ये dy by d t equal to d by d t of A sine omega t, ये हो जाएगा। चलो भाई अब इसका अवकलन कर दो। तो dy by D T मतलब विस्थापन का समय के सापेक्ष अवकलन वेग कहलाता है। तो मैंने अब इसको भी लिख दिया, ए कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा और साइन ओमेगा टी का डिफ्रेंशिएशन होगा तो साइन ओमेगा टी का डिफ्रेंशिएशन ओमेगा सामने आ जाएगा और साइन का होता है कास, तो कास ओमेगा टी। आप लोग को अवकलन समाकलन यदि नहीं मालूम है तो आप रेगुलर हमारे लाइव क्लास में आइए। देखो एक इंपॉर्टेंट नोटिस मैं यहाँ पर आपको यह दे दूं कि ये जो हमारा अभी सिलेबस चल रहा है ये तो हमारा ट्वेंटी ट्वेंटी टू का जो हमारा सिलेबस था उसका पार्ट है, जिसमें थोड़ा सा पोर्शन बचा है, कंप्लीट होएगा। लेकिन हमने ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं बहुत ध्यान से सुनना, हमने ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री सेशन के लिए नया क्लास स्टार्ट कर दिया है जिसमें अभी हम मूलभूत गणितीय अवधारणा पढ़ा रहे हैं। मतलब हमने physics का बेस स्टार्ट किया है जिसका लाइव क्लास होता है रेगुलर शाम को आठ बजे। उस क्लास में आप जरूर आओ, और यदि आप ट्वेल्थ पास भी हो गए हो, आप कॉम्पिटिटिव का प्रिपरेशन कर रहे हो, तब भी आप उस क्लास में आओ, क्योंकि वहां पर मैं आपको बिल्कुल physics के बेसिक समझा रहा हूं और वो क्लास बिगिनिंग से फिर स्टार्ट होगा और वह विथ न्यूमेरिकल चलेगा साथ में।
तो हमने बहुत एडवांस इस बार उस क्लास को बहुत अर्लियर टाइम में शुरू कर दिया है, तो वो क्लास आप जरूर ज्वाइन करो। बाकी इस क्लास से आपका जो पीछे का बचा टॉपिक उसको आप पूरा कर सकते हो। तो ये सब डिफ्रेंसिएशन वहां पर मैं सिखा रहा हूं, ठीक है। ये हो गया। दैट इंप्लाइज अब v इक्वल टू क्या हो जाएगा, ओमेगा को मैं सामने कर दूं तो ये हो जाएगा a ओमेगा, और cos ओमेगा टी को हम क्या लिख सकते हैं, one minus sine square omega t, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री में यही सब काम आएगा ना गणितीय अवधारणा पढ़ने से। ट्रिग्नोमेट्री में साइन थीटा बराबर होता है, सॉरी कॉस थीटा बराबर होता है under root one minus sine square theta, तो साइन स्क्वायर ओमेगा टी हो जाएगा। दैट इंप्लाइज आगे हम इसको और सॉल्व करें तो v इक्वल टू हो गया, v equal to A into omega और रूट ऑफ a माइनस, देखो यहां से यदि हम साइन थीटा का वैल्यू निकालें तो आप इस रिलेशन को देखो, साइन ओमेगा टी का वैल्यू निकालें तो ये a इधर ट्रांसफर होकर y अपॉन ए हो जाएगा, तो साइन ओमेगा टी का वैल्यू हम क्या पुश कर सकते हैं, y अपॉन ए, तो ये हो जाएगा y square upon a square. That implies v equal to A into omega into यहाँ पर ए स्क्वायर, एक मिनट ये a है ना, सॉरी वन है, ये बोलता हूँ वन है। अब यहाँ से ए स्क्वायर एलसीएम आएगा और एलसीएम आने के बाद बाहर आके वन अपॉन ए हो जाएगा और ये हो जाएगा under root A square minus Y square. That implies v equal to दोनों ए कटेंगे, हाँ दोनों ए कटेंगे तो ये हो जाएगा omega root of A square minus Y square. ये इसके वेलोसिटी का फार्मूला होगा। ये हमने निकाल लिया इसका क्या, वेग, वेलोसिटी निकाल लिया। तो दूसरा फार्मूला यहां से डिराइव हो जाता है वेग के लिए। क्लियर, लिखिए आप इसको या स्क्रीनशॉट लेते चलिए। तो सेकंड कैलकुलेशन हो गया ये वेग के लिए। अब विस्थापन से वेग निकला, वेग से क्या निकलेगा भाई, वेग से त्वरण निकलेगा। तो चलिए अब हम त्वरण पर बात करें। तो त्वरण के लिए हमको क्या करना होगा, देखो यहां पर जो ये रिलेशन आया है उस रिलेशन को मैं हाईलाइट कर रहा हूं। कौन सा रिलेशन, ये ये वाला जो रिलेशन आया है v का, जिसको हमने कह दिया रिलेशन नंबर टू। और आपको जब एग्जाम में त्वरण पूछेगा तो काम आप यहां से स्टार्ट करोगे, ये काम को करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि यहां पर तो सिंप्लीफिकेशन हुआ है, हमने केवल कास को साइन में चेंज करके सिंप्लीफाई किया है। लेकिन आपको एग्जाम में यदि त्वरण पूछे तो इस फार्मूला से स्टार्ट करना है A omega cos omega T से, और उसका अवकलन कर दोगे तो जब वेग का अवकलन कर दोगे तो आपको त्वरण मिल जाएगा, नो डाउट वेग का अवकलन करें त्वरण मिलेगा। चलिए तो अब तीसरा कैलकुलेशन करते हैं अपन त्वरण के लिए। तीसरा है त्वरण, एसेलरेशन।
यदि हम त्वरण का कैलकुलेशन करें तो कहाँ से स्टार्ट करेंगे? वेग से। चूंकि अभी हमने देखा है कहाँ से, रिलेशन टू से, रिलेशन टू से देखा है कि v equal to A omega cos omega t। अब फिर इसका t के सापेक्ष अवकलन करते हैं, differentiate with respect to t, t के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो dv by d t equal to हो जाएगा d by d t of A omega cos omega t। That implies वेग के सापेक्ष समय का अवकलन करेंगे, ये त्वरण बन जाएगा, इसको हमने अल्फा कह दिया, ए ओमेगा कांस्टेंट है बाहर कर दिया, और कास ओमेगा टी का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा minus omega sine omega t, क्योंकि कास का अवकलन होता है माइनस साइन और ये ओमेगा बाहर आ जाएगा क्योंकि वो टी का गुणांक है, ये हो जाएगा। आगे हम इसको सॉल्व करें तो that implies alpha equal to minus A omega square into sine omega t को हम क्या लिख सकते हैं, वाई अपॉन ए। अभी मैंने पीछे बताया आपको कि sine omega t y upon A के बराबर होता है, ठीक पीछे अभी पढ़ा है हमने। दैट इंप्लाइज यहां से देखो ए ए कैंसिल आउट हो जाएगा तो omega equal to minus omega square into y होगा। और ये जो फार्मूला अब आप देख रहे हो यह इसके त्वरण का फार्मूला है, यह त्वरण है, कोणीय त्वरण, कोणीय त्वरण। तो यहां पर हमने त्वरण का फार्मूला डिराइव किया। तो आज के क्लास में इतना ही मैंने आपको बताया, एक बार ध्यान से सुनो आप। सबसे पहले मैंने आपको स्टार्टिंग से आपको रिपीट कर दूं मैं, देखो एक बार अपना क्लास। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि आवर्ती गति क्या है, फिर दोलनी गति क्या है, दोनों में रिलेशन क्या होता है। फिर हमने देखा कि यहाँ पर कौन कौन से टर्म यूज होते हैं, दोलन काल क्या है, आवृत्ति क्या है, कोणीय वेग क्या है और कोणीय वेग और विस्थापन में संबंध। पहला हमने फार्मूला निकाला विस्थापन का समीकरण। विस्थापन का समीकरण आया y equal to A sine omega t. अब विस्थापन के समीकरण में हम a को आयाम कहते हैं, ओमेगा टी को कला कहते हैं, मैंने बता दिया कि क्यों कहते हैं, उसका मतलब क्या होता है। नेक्स्ट इज, उसके बाद हमने वेग का फार्मूला निकाला, तो विस्थापन के फार्मूले को हमने क्या किया, t के सापेक्ष अवकलन कर दिया, तो हमको क्या मिल गया, वेग मिल गया। अब ये जो वेग मिला हुआ था, ये वेग इक्वेशन नंबर टू, इस वेग का हमने क्या किया, दोबारा अवकलन कर दिया, तो हमको क्या मिल गया, त्वरण मिल गया। ये त्वरण का फार्मूला होता है ये। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात देखो, यदि आपको एग्जाम में ये पूछा जाए कि किसी भी पिंड के जो दोलनी गति कर रहा है उसके त्वरण के लिए फार्मूला निकाले, मतलब यहां तक यदि आपको पूछा जाए तो पूरा निकालना पड़ेगा।
ये कई बार स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं कि सर त्वरण बोलेगा तो यहीं से निकाल देंगे क्या, यहीं से निकालोगे तो मार्क्स नहीं मिलेगा। ये कंटिन्यूअस एक क्वेश्चन है। त्वरण पूछा तो विस्थापन और वेग निकालना पड़ेगा, वेग पूछा तो विस्थापन के बाद वेग निकालना पड़ेगा, और विस्थापन पूछा तो विस्थापन में काम खत्म कर देना पड़ेगा। तो आपको स्टेप बाय स्टेप वर्क करना है जैसा एग्जाम में पूछा जाता है। अभी इसके आगे और हमारा टॉपिक कंटिन्यू होगा। एक चीज ध्यान में रखना कि इस वीडियो को देखने के बाद, ये वाला क्लास की पढ़ाई करने के बाद इसका जो मेरा सेकंड पार्ट आएगा वो यहीं से कंटिन्यू होगा। उसमें मैं पहला हेडिंग लिखूंगा alpha equal to minus omega square into Y, और वहां पर से फिर बहुत डिटेल डिस्कशन वहां से शुरू होगा, वो मैं आपको फिर उस क्लास में कराऊंगा। आज का क्लास मैं यहीं कंप्लीट कर रहा हूं, और ध्यान रखना यहीं से वो कनेक्ट होगा। एक चीज हमेशा ध्यान रखो कि किसी भी वीडियो को आप देखो तो उसके सीरीज को कंटिन्यूअस देखो, फर्स्ट को देखो, फिर सेकंड को देखो, थर्ड को देखो, थर्ड को देखो, क्योंकि हम जब क्लास में पढ़ाते हैं तो जहां से हम उसको कंप्लीट करते हैं उस चैप्टर में नेक्स्ट क्लास में हम वहीं से स्टार्ट करते हैं। अब आप बीच बीच से देखोगे तो समझ में नहीं आएगा। तो नेक्स्ट पार्ट को आप वेट करो, बहुत जल्दी इमीडिएट आपको इसका सेकंड पार्ट मिलेगा और सेकंड पार्ट यहाँ से स्टार्ट होगा। तो आज का क्लास मैं यही कंप्लीट करता हूँ और बहुत जल्दी आपके दोलन और तरंग दोनों को हम कंप्लीट कर देंगे, और फिर आप हमारे लाइव क्लास में भी आके अगेन शुरुआत से पढ़ाई करिए, जो इवनिंग में एट पी एम में रेगुलर होता है। Okay okay, thank you, thank you so much.